गाइस लास्ट वाले वीडियो में हम लोगों ने एक प्रोग्राम बनाया था जिसमें हम लोगों ने यूज़ किया था स्विच केस स्टेटमेंट और फिर ब्रेक स्टेटमेंट का। उसकी यूज़ से हम लोगों ने एक प्रोग्राम बनाया था और उसको हम लोगों ने रन करके भी देखा था। गाइस आज की वीडियो में हम लोग कंटिन्यू और return स्टेटमेंट की हेल्प से एक प्रोग्राम बनाने वाले हैं और फिर प्रोग्राम बनाने के बाद हम लोग उसको रन करके भी देखेंगे। तो गाइस चलिए हम लोग वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो गाइस जैसा कि आप सभी को ही जानते हैं कि मैं प्रोग्राम को रेडी रखता हूँ पहले से, क्योंकि ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो, इसलिए मैं प्रोग्राम को कॉपी कर लेता हूँ। अब गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मेरा प्रोग्राम जो है मेरे स्क्रीन पर आ चुका है। अब चलिए हम लोग इसको लाइन बाय लाइन समझते हैं कि आखिर ये प्रोग्राम करता क्या है। सबसे पहले हम लोग इस प्रोग्राम का ओवरव्यू देखते हैं। गाइस इस प्रोग्राम में मैंने नंबर को काउंट किया है, यानी कि ज़ीरो से थर्टी तक। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, आई का वैल्यू ज़ीरो से स्टार्ट किया मैंने, उस वैल्यू को मैंने वाइल लूप के अंदर थर्टी तक रखा है। अब यहाँ से आप लोगों को थोड़ा बहुत क्लियर हो गया होगा। अब इसको हम लोग और आगे समझते हैं। अब इसमें हम लोगों का प्रोग्राम क्या करेगा कि ज़ीरो से लेकर थर्टी तक नंबर को काउंट करेगा। उस नंबर को काउंट जब तक करेगा, एट द सेम टाइम हम लोगों का प्रोग्राम ये भी चेक करेगा कि वो जो नंबर था वो ऑड था या फिर इवन था। तो गाइस चलिए हम लोग अब और अच्छे से समझते हैं इसको। गाइस आप लोग सबसे ऊपर वाली लाइन पर देख सकते हैं कि वॉइड सेटअप नाम का मैंने एक फंक्शन बनाया है, उसके अंदर मैंने सीरियल डॉट बिगिन मैंने सीरियल मॉनिटर को इनिशियलाइज किया है। अब इनिशियलाइज कैसे करते हैं सीरियल मॉनिटर को, इसको मैं पहले की वीडियो में बता चुका हूँ, इसको मुझे नहीं लगता कि फिर से दोबारा बताने की ज़रूरत है। अब गाइस हम लोग नेक्स्ट लाइन की तरफ चलते हैं, यानी कि दूसरा जो फंक्शन है वॉइड लूप, यानी कि जो भी हम लोग कोड लिखेंगे इसमें लूप में रन होगा, यानी कि बार बार रन होता रहेगा। तो गाइस यहाँ से हम लोग लाइन नंबर एट के ऊपर आते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मैंने एक वेरिएबल बनाया है जिसका आइडेंटिफायर यानी कि नाम दिया है मैंने ज़ीरो। अब ज़ीरो मैंने इनिशियलाइज कर दिया है इसको, यानी कि ज़ीरो से स्टार्ट होगा। अब मैंने वाइल लूप का यूज़ किया है। यहाँ पर वाइल लूप के अंदर मैंने पैरेंथेसिस के अंदर लिखा है, यहाँ पर हम लोगों ने कंडीशन लगा दिया है कि आई की जो वैल्यू है थर्टी से ऊपर नहीं जानी चाहिए, थर्टी के अंदर ही रहना चाहिए। यहाँ पर आप लोग इतना समझ गए होंगे। अब हम लोग नेक्स्ट लाइन में आते हैं, यानी कि कर्ली ब्रैकेट। अब गाइज यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मैंने एक और वेरिएबल बनाया है जो कि इंटीजर डेटा टाइप का है। इसका आइडेंटिफायर यानी कि इसका नाम है रिजल्ट। अब इसमें मैं क्या स्टोर करूँगा, इसको मैंने क्यों बनाया, तो गाइज यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि आई का वैल्यू मान लीजिए कि अभी ज़ीरो है। अब हम लोगों का जो लूप वाइल लूप के अंदर आ चुका है। अब यहाँ पर आई का वैल्यू ज़ीरो है। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मैंने एक फंक्शन को कॉल किया है कैलकुलेट आई। अब गाइज ये फंक्शन कहाँ से आ गया, तो इसको देखने के लिए हम लोग चलते हैं स्क्रीन के नीचे में। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एक मैंने फंक्शन बनाया है इंटीजर डेटा टाइप का, एक कैलकुलेट नाम का फंक्शन बनाया है जो कि आई की वैल्यू को चेक करेगा इवन है या फिर ऑड है। तो गाइज यहाँ से आप लोग इतना समझ गए होंगे। अब गाइज हम लोग आगे बढ़ते हैं। जैसे ही मैंने इस फंक्शन को कॉल किया कैलकुलेट आई, अब गाइज ये जो फंक्शन क्या करेगा कि आई का वैल्यू यानी कि अभी ज़ीरो है, ज़ीरो लेकर जाएगा और उसको चेक करेगा कि ये इवन है या फिर ऑड है।
उसके बाद फिर यहाँ पर लाकर रिजल्ट वाले वेरिएबल के अंदर स्टोर कर देगा। ये लाइन सिर्फ इतना करेगा। अब गाइज यहाँ पर हम लोग नेक्स्ट लाइन में चलते हैं। मैंने कंडीशनल ऑपरेटर का यूज़ किया है, यानी कि इफ़। अब यहाँ पर हम लोग रिजल्ट को चेक करेंगे, यानी कि रिजल्ट में तो वैल्यू स्टोर हो चुका है, कैलकुलेट नाम के फंक्शन ने स्टोर कर दिया है रिजल्ट के वैल्यू को। अब हम लोग रिजल्ट के वैल्यू को चेक करेंगे कि अगर ज़ीरो है या फिर ज़ीरो के ऊपर यानी कि वन है। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले इफ़ लिखा है, उसके बाद पैरेंथेसिस के अंदर मैंने कंडीशन को चेक किया है, if result equal to equal to zero. अब यहाँ पर मैंने डबल इक्वल टू का साइन क्यों लगाया है, double equal to operator assignment operator क्यों यूज़ किया है, इसको भी मैं पहले बता चुका हूँ। If result equal to equal to zero, अगर रिजल्ट का वैल्यू जो है ज़ीरो हो जाएगा तो लाइन के अंदर हम लोग आते हैं कर्ली ब्रैकेट के अंदर। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हम लोगों ने सीरियल मॉनिटर का यूज़ किया है। Serial dot print I, I का जो वैल्यू है ज़ीरो, आई का जो वैल्यू है प्रिंट हो जाएगा, यानी कि अभी आई का वैल्यू क्या था, ज़ीरो था। आई का वैल्यू सबसे पहले ज़ीरो प्रिंट होगा, उसके बाद जस्ट उसके बगल में serial dot print line is even इतना प्रिंट होगा, यानी कि आई का वैल्यू ज़ीरो प्रिंट होगा, उसके बाद फिर इज़ इवन प्रिंट हो जाएगा। अब गाइज यहाँ पर मैंने ऊपर में रिजल्ट का वैल्यू ज़ीरो चेक कर लिया, अगर ज़ीरो होगा तो ये प्रिंट होगा, लेकिन अगर ज़ीरो नहीं हुआ तो क्या प्रिंट होगा। तो गाइज यहाँ पर मैंने एल्स स्टेटमेंट का यूज़ किया, उसके बाद फिर मैंने कर्ली ब्रैकेट के अंदर दिया, फिर से आई की वैल्यू को यहाँ पर प्रिंट करेगा। अब मान लीजिए कि गाइज I का वैल्यू वन हो चुका है, अभी इस केस में वन हो चुका है, तो यहाँ पर क्या होगा गाइस कि आई का वैल्यू वन प्रिंट होगा सीरियल मॉनिटर के ऊपर, उसके बाद नेक्स्ट लाइन में फिर से serial dot print line just उसके बगल में इज ऑड प्रिंट हो जाएगा। अब यहाँ पर आई का वैल्यू इंक्रीमेंट हो जाएगा, यानी कि वन हो जाएगा। अब यहाँ पर 500 मिली सेकेंड के लिए हमारा प्रोग्राम डिले पर जाएगा, यानी कि प्रोग्राम रुक जाएगा। अब गाइस यहाँ पर हम लोगों का प्रोग्राम जो है फिर से ऊपर जाएगा। अब ऊपर लेके गया है आई का वैल्यू वन, यहाँ पर आई का वैल्यू हो गया वन। अब फिर से वाइल लूप के अंदर आएगा, कंडीशन को चेक करेगा आई का वैल्यू 30 से नीचे है कि नहीं। यहाँ पर फिर से वही सेम चीज़ रन होगा, उसके बाद फिर डिले 500, यहाँ तक करते करते आई का वैल्यू 29 तक जाएगा। अब जैसे 30 होगा हमारा प्रोग्राम जो है टर्मिनेट हो जाएगा। अब गाइस यहाँ से आप लोग समझ गए होंगे कि हम लोगों का प्रोग्राम जो है कैसे काम करता है। अब गाइस हम लोग समझते हैं कि आज की वीडियो का जो टॉपिक है return स्टेटमेंट। सबसे पहले हम लोग return स्टेटमेंट को समझेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मैंने एक फंक्शन को क्रिएट किया था कैलकुलेट नाम का, जिसको मैंने यहाँ पर कॉल किया था। अब इसको चलिए समझते हैं आखिर ये फंक्शन करता क्या है। तो इस फंक्शन के अंदर ही हम लोग return स्टेटमेंट को समझेंगे। अब गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मैंने एक इंटीजर डेटा टाइप का एक फंक्शन क्रिएट किया। इसके अंदर मैंने पैरेंथेसिस के अंदर मैंने इंट नम नाम का एक वेरिएबल बनाया जिसको हम लोग पैरामीटर भी कहते हैं। अब गाइस यहाँ पर एक बात गौर करने वाली है कि मैंने इंट क्यों लिखा, वॉइड क्यों नहीं लिखा, जैसे कि वॉइड लूप, वॉइड सेटअप, यहाँ पर मैंने इंट क्यों लिखा। तो गाइस कोई सा भी नंबर को कैलकुलेट करने के लिए हम लोग यूज करते हैं इंटीजर वैल्यू का। अब गाइस यहाँ से हम लोग और इसको अच्छे से समझते हैं। अब गाइस हम लोग कर्ली ब्रैकेट के अंदर आते हैं। गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मैंने एक वेरिएबल बनाया है जिसका नाम मैंने दिया वैल। अब इसको मैंने इनिशियलाइज कर दिया है ज़ीरो से।
अब गाइज यहाँ से तो आप लोग समझ गए होंगे कि मैंने एक वेरिएबल बनाया जिसको मैं आगे काम में लेने वाला हूँ वैल्यू को स्टोर करने के लिए। अब यहाँ पर मैंने लिखा है वैल, असाइनमेंट ऑपरेटर का यूज़ किया है मैंने। उसके बाद फिर मैंने लिखा है नम मॉड्यूलस टू। अब गाइज यहाँ से नम मॉड्यूलस टू जो है ये आई की वैल्यू को जो है कैलकुलेट करेगा। अब यहाँ पर सिर्फ हम लोग कैलकुलेट कर रहे हैं आई की वैल्यू को, हम लोग यहाँ पर ये नहीं चेक कर रहे हैं कि ये जो है इवन है या फिर ऑड है। हम लोगों ने इवन और ऑड को चेक करने के लिए ऊपर में इफ स्टेटमेंट से चेक किया था, लेकिन यहाँ पर हम लोग सिर्फ आई की वैल्यू को चेक कर रहे हैं। अब यहाँ पर गाइज आप लोग देख सकते हैं कि ये जो नम आया है ऊपर से आया है, यहाँ पर मैंने एक पैरेंथेसिस के अंदर नम नाम का वेरिएबल बनाया था, अब उसको मैंने यहाँ पर यूज़ कर लिया है नम मॉड्यूलस टू, यानी कि मान लीजिए कि आई का जो कैलकुलेट नाम का जो फंक्शन है वो ऊपर से लेकर आया है, आई की वैल्यू को मान लीजिए टू लेकर आया है, यहाँ पर नम का जो वैल्यू है टू है, तो अब वो यहाँ पर ला कर देगा नम का वैल्यू टू है यहाँ पर, तो टू मॉड्यूलस टू क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो गाइस वैल नाम के वेरिएबल के अंदर हमारा जो वैल्यू है ज़ीरो स्टोर हो जाएगा। अब return स्टेटमेंट क्या करेगा कि हम लोगों ने यहाँ पर इंट कैलकुलेट नाम का जो है फंक्शन को क्रिएट किया था। अब ये जो है इंट डेटा टाइप का है। हम लोग अगर वाइड डेटा टाइप का फंक्शन को क्रिएट करते हैं तो हम लोग उसमें तो गाइस हम लोग उसमें कोई सा भी वैल्यू को return नहीं करते हैं। इनफैक्ट हम लोग return स्टेटमेंट का यूज़ ही नहीं करते हैं वाइड डेटा टाइप के फंक्शन में। लेकिन अगर हम लोग इंट या फिर कैर या फिर फ्लोट नाम के फंक्शन को हम लोग क्रिएट करते हैं तो हम लोग उसमें कोई ना कोई वैल्यू को return करते हैं। अगर हम लोग return करना भूल जाते हैं तो गाइस हम लोगों का प्रोग्राम कंपाइलेशन एरर देने लगेगा। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि return वैल, वैल नाम के फंक्शन का जो वैल्यू है ज़ीरो हो चुका है अभी। अब ये क्या करेगा कि return करेगा इस कैलकुलेट नाम के फंक्शन को, यानी कि यहाँ पर ये जो कैलकुलेट नाम का फंक्शन है ऊपर से आई की वैल्यू को दो लेकर आया था। अब दो लेकर आया, यहाँ पर उसने कैलकुलेट किया, ला कर दिया कि हाँ भाई ये लो कैलकुलेट करके दो मुझे। तो इसने दिया कि लो दो का वैल्यू मैं दो लेकर आया हूँ, अब इसको बताओ कि ये क्या है, इसका वैल्यू कैलकुलेट करने के बाद ज़ीरो आता है या फिर वन आता है। तो यहाँ पर टू मॉड्यूलस टू का वैल्यू हो जाएगा ज़ीरो, यानी कि रिजल्ट हो जाएगा ज़ीरो। अब ये क्या करेगा कि return नाम का जो स्टेटमेंट है ये फिर से कैलकुलेट नाम के फंक्शन को वैल्यू को return करेगा, यानी कि कैलकुलेशन के बाद return स्टेटमेंट कैलकुलेट नाम के फंक्शन को वैल्यू को return कर देगा कि हाँ ये लो तुमने जो नंबर लाया था उसका कैलकुलेशन करने के बाद जो वैल्यू आया है ज़ीरो आया। अब ये कैलकुलेट नाम का फंक्शन फिर से ऊपर जाएगा। अब ये जो कैलकुलेट नाम का फंक्शन जो है ज़ीरो वैल्यू को लेकर आया है, अब यहाँ पर रिजल्ट वाले वेरिएबल में इसको स्टोर कर देगा। अब उसी वेरिएबल के बेस पर हम लोग यहाँ पर एक्ट करेंगे, यानी कि प्रोग्राम को चेक करेंगे, नंबर को चेक करेंगे आई की वैल्यू को कि हाँ आई का वैल्यू जो है इवन है या फिर ऑड है। तो यहाँ पर आप लोगों ने देखा कि इफ़ स्टेटमेंट का हम लोग यूज़ करके हम लोगों ने पता लगाया कि आई जो है इवन है या फिर ऑड है। तो गाइस यहाँ से मैं समझता हूँ कि आप लोगों को return स्टेटमेंट कैसे काम करता है ये समझ में आ गया होगा। अब गाइस चलिए हम लोग इसको रन करके देखते हैं, सीरियल मॉनिटर पर प्रिंट करके देखते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम लोग इसको कंपाइल कर लेते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हम लोगों का प्रोग्राम जो है कंपाइल हो चुका है। अब इसको हम लोग रन करके देखते हैं। अब जो है हम लोगों का प्रोग्राम अपलोड हो चुका है। अब हम लोग सीरियल मॉनिटर को ओपन करेंगे।
तो गाइज यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हम लोगों का प्रोग्राम जो है सक्सेसफुली रन हो चुका है। अब गाइज हम लोग चलिए समझते हैं कि कंटिन्यू स्टेटमेंट क्या करता है। अभी हम लोगों ने देखा गाइज कि हम लोग अपने प्रोग्राम में जो है आई के वैल्यू को ज़ीरो से लेकर तीस तक हम लोग इंक्रीमेंट कर रहे थे, यानी कि ज़ीरो से तीस तक काउंट कर रहे थे। लेकिन गाइज कभी-कभी क्या होता है कि हम लोग मान लीजिए कि हम लोगों ने इस प्रोग्राम में चाहा कि आई का जो वैल्यू है पंद्रह तक जाए, उससे ऊपर नहीं जाए, तो यहाँ पर हम लोग यूज़ करेंगे कंटिन्यू स्टेटमेंट को। अब हम लोग यहाँ पर इसको कैसे लिखेंगे, हम लोग वाइल लूप के अंदर आएंगे क्योंकि हम लोगों को चेक करना है आई की वैल्यू को। अब गाइस हम लोग यहाँ से वाइल लूप के अंदर आ चुके हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि वाइल लूप के अंदर आने का मतलब क्या हुआ कि ओपन कर्ली ब्रैकेट के हम लोग अंदर आ चुके हैं। अब यहाँ से हम लोग इंटर देंगे। अब हम लोग चेक करेंगे if parenthesis के अंदर हम लोग वैल्यू को चेक करेंगे, if I is equal to equal to fifteen, क्योंकि हम लोग चेक हम लोग नहीं चाह रहे हैं कि आई का जो वैल्यू है पंद्रह से ऊपर बढ़े, तो हम लोग यहाँ पर if I is equal to fifteen हम लोग यहाँ पर चेक कर रहे हैं। इफ़ अगर आई का जो वैल्यू है फिफ्टीन हो जाएगा, हम लोग इंटर देकर नीचे आएंगे। अब हम लोग कर्ली ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे। अब गाइस यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि इफ़ आई का जो वैल्यू है पंद्रह हो जाए तो हम लोगों का जो प्रोग्राम है क्या करेगा कि कंटिन्यू कर देगा, यानी कि पंद्रह के बाद प्रिंट नहीं होगा, यानी कि जैसे ही पंद्रह होगा तो हम लोगों का प्रोग्राम जो है स्किप हो जाएगा, यानी कि आइटरेशन जो ज़ीरो से लेकर तीस तक काउंट हो रहा था वो पंद्रह आने के जस्ट उसी टाइम जो है हम लोगों का आइटरेशन स्किप हो जाएगा। अब गाइस हम लोग इसको चलिए हम लोग रन करके देखते हैं और समझते हैं कि हम लोगों का प्रोग्राम जो है काम कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। तो इसको भी हम लोग एक बार कंपाइल कर लेंगे। तो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हम लोगों का प्रोग्राम कंपाइल हो चुका है। अब इसको हम लोग रन करके देखते हैं। अब गाइस यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि हम लोगों का प्रोग्राम जो है रन हो रहा है, लेकिन यहाँ पर ज़ीरो से स्टार्ट होकर ये फोर्टीन तक ही गया है, फोर्टीन से आगे नहीं बढ़ा, क्योंकि गाइस हम लोगों ने यहाँ पर कंडीशन लगाया था कि अगर आई का जो वैल्यू है पंद्रह हो जाए, जैसे ही पंद्रह हो हम लोगों का प्रोग्राम जो है यानी कि आइटरेशन स्किप हो जाए। तो गाइस उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर गाइस आप लोगों को इस वीडियो से रिलेटेड कोई सा भी डाउट रह गया हो तो आप लोग मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। गाइस अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.